Hello students, welcome back. In last lecture, we have discussed many diseases that are caused by various types of pathogen like bacteria, fungi, virus, protozoan, etc. So in this lecture, we will discuss about that how we can prevent these all diseases because prevention is better than cure. तो यहाँ पे कुछ ऐसे प्रैक्टिसेस हैं जो कि हमें डिज़ीज़ को प्रिवेंट करने के लिए कंपलसरी फॉलो करने होते हैं। तो सबसे पहले हम उन डिज़ीज़ के प्रिवेंशन की बात करते हैं जो कि मेनली फूड और वाटर के थ्रू बॉर्न होती है, यानी कि prevention of food and water borne diseases, यानी कि जिसका ट्रांसमिशन जो है वो मेनली फूड या फिर वाटर सोर्सेज से होता है। तो कोई भी डिजीज़ जो है वो चाहे एयरबॉर्न हो, वाटर बॉर्न हो, फूड बॉर्न हो, तो कोई भी डिजीज़ जो है उसके प्रिवेंशन के लिए सबसे फर्स्ट प्रैक्टिस है मेंटेनेंस ऑफ पर्सनल हाइजीन। तो पर्सनल हाइजीन जो है यानी कि हम हमारी पूरी जो बॉडी है उसकी कैसे केयर करते हैं या फिर उसकी हाइजीन जो है वो हम किस तरह से मेंटेन करते हैं। तो पर्सनल हाइजीन में हम हमारी कंप्लीट बॉडी की हाइजीन जो है उसे इंक्लूड करते हैं। तो पर्सनल हाइजीन मेंटेन करने से क्या होता है कि हमारी पूरी बॉडी बॉडी जो है उसका जो बिल्डअप है वो हेल्दी वे में होता है। तो उसकी वजह से हमारी जो इम्यूनिटी है वो भी बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होती जाती है। तो अगर हमारी इम्यूनिटी स्ट्रॉन्ग है तो डिजीज़ होने के चांसेस जो है वो ऑटोमेटिकली लो होते जाते हैं। देन उसके अलावा है public hygiene. Publicly hygiene maintain करना भी कई सारे इन्फेक्शियस डिजीज़ जो है उन्हें प्रिवेंट करता है। तो मेनली पर्सनल हाइजीन जो है उसमें अब हम इंक्लूड करते हैं हमारी पूरी बॉडी को क्लीन रखना। देन उसके बाद हम इंक्लूड करते हैं consumption of clean drinking water, food, vegetables, fruits etcetera, यानी कि हम जो पीने के लिए पानी और खाने के लिए चाहे कोई भी फूड आइटम यूज़ करते हैं तो वो सारी जो है वो मेनली हाइजीनिक होनी चाहिए या फिर तो क्लीन होनी चाहिए, क्योंकि कई ऐसी सारी डिजीज़ हैं जो कि मेनली कंटामिनेटेड यानी कि जो जिन फूड और वाटर में पैथोजेंस प्रेजेंट होते हैं उसे हम बोलेंगे कंटामिनेटेड फूड और वाटर। तो ये जो कंटामिनेटेड फूड और वाटर है वो मेनली डिजीज़ के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं। तो ये डिजीज़ ना हो उसके लिए हम जो भी वाटर, फूड या फिर वेजिटेबल्स, फूड, फ्रूट्स जो कोई भी जो कुछ भी इस्तेमाल कर रहे हैं वो मेनली क्लीन होना चाहिए और डिसकंटामिनेट होना चाहिए, यानी कि उसमें पैथोजेंस जो है वो प्रेजेंट ना हो।
उसके बाद हम पब्लिक हाइजीन मेंटेन करने के लिए बात करें, यानी कि हम पूरी पब्लिक लेवल पे जो है वो हाइजीन कैसे मेंटेन कर सकते हैं, तो उसके लिए सबसे फर्स्ट स्टेप है proper disposal of waste and excreta. यहाँ पे वेस्ट में जो है वो सारा वेस्ट आ जाता है, यानी कि जो भी हाउस होल्ड वेस्ट हो, किचन वेस्ट हो या फिर कोई भी वेस्ट हो, और एक्सक्रीटा यानी जो ह्यूमन में जो वेस्ट प्रोडक्ट उनकी बॉडी के अंदर जो डेवलप होती है वो, तो ये जो भी वेस्ट या फिर एक्सक्रीटा जो है वो किसी भी जगह पर डिस्पोज ना करके उनका जो डिस्पोजल वे है वो पर्टिकुलर एक प्रॉपर वे में एक पर्टिकुलर स्पेस पे या फिर उस एरिया में होने चाहिए, जिसकी वजह से हम बाकी के जो फूड और वाटर सोर्सेस हैं उसके साथ उसका क्रॉस जो है वो बंद करवा सकें। देन उसके बाद है periodic cleaning and disinfection of water reservoirs like pools, cesspools, tanks. तो यहाँ पे जितने भी वाटर सोर्सेस हैं, यानी कि जो भी वाटर हमें इस्तेमाल करना है वो चाहे हम किसी भी काम के लिए यूज़ करें, ड्रिंकिंग के लिए, बाथिंग के लिए, वॉशिंग के लिए, तो वो पानी जो है वो उनके जो सारे सोर्सेज हैं उनमें पीरियोडिक क्लीनिंग और डिसइंफेक्शन होना चाहिए, क्योंकि पीरियोडिक क्लीनिंग से उसके अंदर जो भी वेस्ट मटेरियल प्रेजेंट होता है उसे इजीली रिमूव किया जा सकता है। और डिसइंफेक्शंस की वजह से क्या होता है तो उसमें जो भी माइक्रो ऑर्गेनिजम्स हैं वो इजीली रिमूव हो सकते हैं। तो इस तरह से जो वाटर रिजर्वियर है अगर हम उन्हें ही क्लीन और डिसइनफेक्टेंट रखेंगे तो उसकी वजह से उसके अंदर जो भी कंटामिनेट है या फिर जो प्रॉब्लम कॉजिंग ऑर्गेनिजम्स हैं वो उसे हम डायरेक्टली वहीं से रिमूव कर सकते हैं। देन उसके बाद है standard practices of hygiene in public catering, यानी कि जब भी पब्लिक कैटरिंग की बात आती है तो वहाँ पे कुछ उसके स्टैंडर्ड प्रोटोकॉल्स हैं, जैसे कि हेयर, माउथ और हैंड को जो है वो कवर करना होता है, जिसमें भी फूड सोर्स, फूड जो अवेलेबल होता है उस वेसल की भी प्रॉपर क्लीनिंग होनी चाहिए। तो ऐसे कुछ स्टैंडर्ड्स जो हैं वो पब्लिकली मेंटेन होने चाहिए, जिसकी वजह से जो डिजीज़ है उसे हम प्रिवेंट करवा सकें। तो मेनली जो फ़ूड और वाटर के थ्रू जो डिजीज़ स्प्रेड होती है लाइक टाइफॉइड, अमोबियासिस, एस्कारियासिस, तो ऐसी डिजीज़ में अगर हम फ़ूड और वाटर को ही क्लीन करेंगे तो उसके अंदर जो ये डिजीज़ काजिंग ऑर्गेनिज्म प्रेजेंट है, जो कि mainly Salmonella typhi, Entamoeba histolytica, Ascaris, वो ऑलरेडी वही फ़ूड या फिर वाटर जो है उसी में से रिमूव हो जाएँगे, तो वो हेल्दी पर्सन में एंटर ही नहीं हो पाएँगे। और अगर पैथोजन ही एंटर नहीं होंगे तो जो हेल्दी पर्सन है उसकी बॉडी में ये डिजीज़ भी कॉज नहीं होगी। तो इस तरह से ये सारी पर्सनल हाइजीन और जो पब्लिक हाइजीन क्राइटेरिया है उसे हम फॉलो करके ये सारी डिजीज़ जो है उन्हें प्रिवेंट कर सकते हैं। तो ये सारे जो प्रैक्टिसेस अभी हमने डिस्कस किए वो हर एक डिजीज़, चाहे वो फूड बॉर्न हो, वाटर बॉर्न हो, वेक्टर के थ्रू ट्रांसमिट होती हो या फिर एयर बॉर्न हो, उन हर एक में ये प्रैक्टिस जो है वो बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल है उस पर्टिकुलर डिजीज़ को प्रिवेंट करने के लिए। Then अब हम डिस्कस करते हैं prevention of airborne disease, यानी कि ऐसी डिजीज़ जिसका जो ट्रांसमिशन है वो मेनली एयर के थ्रू होता है, लाइक न्यूमोनिया, कॉमन कोल्ड। तो उसकी जो मेनली पैथोजेंस है वो एयर के थ्रू ट्रांसमिट हो सकते हैं। तो इसके प्रिवेंशन के लिए जो भी क्राइटेरिया है वो हेल्दी पर्सन और जो इन्फेक्टेड पर्सन है उन दोनों को मेंटेन करने होते हैं। अब हम इन्फेक्टेड पर्सन की बात करें तो वाइल स्नीजिंग और coughing particular in common cold, उस पर्टिकुलर इन्फेक्टेड पर्सन को अपना जो माउथ और नोज़ का एरिया है उसे हैंकरचीफ से कवर करने चाहिए ताकि उसके जो एरोसॉल्स है वो एयर में ट्रांसमिट ना हो, जिसकी वजह से डिजीज़ जो है उसे प्रिवेंट किया जा सके। Then उसके बाद है उसे हेल्दी पर्सन से कांटेक्ट जो है वो अवॉइड करना चाहिए, यानी कि उसे खुद को ही आइसोलेट करना चाहिए ताकि उस इन्फेक्टेड पर्सन की वजह से वो जो डिजीज़ है वो मेनली किसी और हेल्दी पर्सन को ना हो पाए। जैसे कि अभी कोरोना वायरस का जो पीरियड चल रहा है उसमें ये प्रैक्टिस मेंटेन करना बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल है ताकि उसे स्प्रेड होने से प्रिवेंट किया जा सके। अब हेल्दी पर्सन जो है उन्हें कौन से प्रिकॉशंस जो है वो ध्यान में रखने चाहिए, तो उसमें सबसे पहले है जो इन्फेक्टेड पर्सन है उसके कांटेक्ट में नहीं आने चाहिए, क्योंकि ये ऐसे इन्फेक्शन है जिसके मेनली जो डिजीज़ काजिंग ऑर्गेनिज्म है वो इन्फेक्टेड पर्सन है उसके जो सराउंडिंग एयर है उसमें भी प्रेजेंट हो सकते हैं। तो अगर हेल्दी पर्सन उस एयर के कांटेक्ट में आएगा तो ये पैथोजन जो है वो उस हेल्दी पर्सन में भी एंटर हो जाएँगे और उसे भी डिजीज़ हो सकती है। तो इसके लिए मेनली जो इन्फेक्टेड पर्सन है उससे कांटेक्ट जो है वो अवॉइड करना चाहिए। और सेकंड प्रैक्टिस है इन्फेक्टेड पर्सन ने जो भी यूटेंसिल्स जो है या फिर कोई भी चीज़ जो इस्तेमाल की हुई है उसे इस्तेमाल नहीं करने चाहिए, क्योंकि उसके जो डिजीज़ कॉजिंग ऑर्गेनिज्म है वो उस यूटेंसिल्स पे भी हो सकते हैं। तो इस तरह से हम जो एयरबोर्न डिजीज़ है उसे कंट्रोल कर सकते हैं या फिर प्रिवेंट कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं जो वेक्टर बॉर्न डिजीज़ है उन्हें हम कैसे प्रिवेंट कर सकते हैं। तो मेनली वेक्टर बॉर्न डिजीज़ है उसमें हम इंक्लूड करते हैं मलेरिया, फिलारियासिस। जैसे कि मलेरिया जो है उसका वेक्टर जो है वो है फीमेल एनोफिलिस मॉस्किटो, फिलारियासिस जो है उसका है क्यूलेक्स मॉस्किटो। तो ये ऐसे कुछ वेक्टर हैं जो कि एक पर्सन से दूसरे पर्सन में वो डिजीज़ जो है वो ट्रांसमिट करते हैं। तो ये जो वेक्टर के थ्रू जो डिजीज़ ट्रांसमिट होती है उसके प्रिवेंशन के लिए सबसे पहले हमें जो उनकी रहने की या फिर जो ब्रीडिंग की प्लेसेस है उसे हमें कम्प्लीटली एलिमिनेट करना चाहिए। द ब्रीडिंग प्लेस का मतलब है जहाँ पे वो ब्रीडिंग की प्रोसेस जो है वो कैरी आउट करते हैं और उनकी जो रहने की जगह है अगर हम उसे ही एलिमिनेट कर देंगे, जैसे कि पूरा जहाँ पे सोसाइटी का कचरा जो है वो कलेक्ट होता है या फिर पूरी सिटी का जो कचरा कलेक्ट होता है, तो मेनली वहाँ पे हाउस फ्लाइज, मॉस्किटोस, माउस ऐसे बहुत सारे ऑर्गेनिजम्स जो है जो डेवलप होते हैं और उनकी वजह से ऐसी डिजीज़ जो उनके थ्रू ट्रांसमिट होती है वो भी बहुत ही स्पीड में स्प्रेड होती रहती है। तो सबसे पहले हमें इनके जो वेक्टर हैं उसे ही एलिमिनेट करना होगा। तो उसके लिए जो उनके रहने की प्लेसेस हैं उसे और उनकी जो ब्रीडिंग के प्लेस है हम उसे ही एलिमिनेट कर देंगे। Then avoid stagnation of water, यानी कि जहाँ पे पानी भरा हुआ रहता है और मेनली जहाँ पे हम रहते हैं उसके सराउंडिंग वाटर जो है पानी भरा हुआ नहीं होना चाहिए, क्योंकि ये जो पानी है वो भी बहुत वेक्टर के लिए as a breeding place act करता है। Then regular cleaning of household cooler, तो हाउस होल्ड कूलर्स जो है उनकी रेगुलर क्लीनिंग से जो पैथोजेंस है वो या फिर जो वेक्टर्स है मेनली, तो ये वेक्टर्स जो है वो ब्रीड नहीं कर पाएँगे, तो उसकी वजह से जो उनकी ओवरऑल पॉपुलेशन है वो धीरे धीरे कम होती जाएगी। Then use of mosquito nets. तो मॉस्किटो नेट्स के वजह से जो मॉस्किटोज़ है वो अंदर एंटर ही नहीं कर पाएँगे, तो उसकी वजह से उनके थ्रू डिजीज़ जो ट्रांसमिट होती है वो भी ट्रांसमिट नहीं होगी। Then introduction of fishes like gambusia in ponds. तो मेनली ये जो गैम्बूसिया फिश वो मेनली जो मॉस्किटो की लार्वा है उसे मेनली एनगल्फ या कि यानी कि खा जाती है। तो अगर मॉस्किटो जो है तो मॉस्किटो की अगर हम लार्वा की बात करें तो मॉस्किटो जो है वो एग में से रिलीज़ होता है, तब वो कंप्लीट मॉस्किटो स्ट्रक्चर में नहीं होता, लेकिन उनकी एक छोटी लार्वा होती है जिसे हम उनके लार्वल स्टेज की लार्वल स्टेज बोलते हैं। तो ये मॉस्किटो की लार्वा जो है अगर वहीं ये जो गैम्बूसिया फिश है वो कंज्यूम कर जाएगी तो उसमें से मॉस्किटो जो है वो कभी भी डेवलप ही नहीं हो पाएगा, क्योंकि उसकी लार्वा जो है वहीं अब एबसेंट है। तो इस तरह से अगर पॉन्ड्स में गैम्ब्यूसिया फिश डेवलप होगी तो उसकी वजह से मॉस्किटो की जो पॉपुलेशन है उसे हम कंट्रोल कर सकते हैं। Then spraying of insecticide in ditches, draining areas and swamps, because ये मेन ऐसे एरिया है जहाँ पे ये जो मॉस्किटो, फ्लाइज या फिर और भी बहुत सारे ये जो टाइनी ऑर्गेनिजम्स हैं जो कि डिजीज़ में एज अ वेक्टर काम करते हैं, उन्हें हम ग्रो या फिर उनकी पॉपुलेशन इंक्रीज होने से प्रिवेंट कर सकते हैं। Then cover doors and windows with wire mesh, यानी कि नेट से जो है वो कवर कर देने चाहिए, जिसकी वजह से वेक्टर जो है वो अंदर एंटर ना हो पाए। Now prevention of disease by using biological science. तो इसमें हम मेनली इंक्लूड करते हैं बायोटेक्नोलॉजी, जिसकी वजह से हम जो है वो वैक्सीन प्रोड्यूस कर सकते हैं या फिर बहुत ही ज़्यादा या फिर बहुत ही सारे एंटीबायोटिक्स और ड्रग्स जो है वो भी अच्छे से डेवलप हो सकते हैं। तो अभी हम करंटली बात करें तो अभी भी कुछ ऐसी डिजीज़ है जिनकी वैक्सीन जो है वो अवेलेबल नहीं है, फॉर एग्जांपल कोरोना वायरस। तो अगर कोरोना वायरस जो है उसके प्रिवेंशन करना है तो उसके लिए मेनली सबसे पहले जो है उसके लिए रिस्पॉन्सिबल वैक्सीन फाइंड आउट करनी होगी, जो कि हम बायोटेक्नोलॉजी यूज़ करके प्रोड्यूस कर सकते हैं।
Then completely eradicate disease through the vaccine in small pox, यानी कि स्मॉल पॉक्स जो है वो ऐसी डिजीज़ है जिसे हमने वैक्सीन से जो है वो कम्प्लीटली इरेडिकेट, यानी कि हम कम्प्लीटली उसे रिमूव कर चुके हैं। तो अभी करंटली बहुत सारे इन्फेक्शियस डिजीज़ है like polio, diphtheria, pneumonia, tetanus, जिनकी वैक्सीन जो है वो अवेलेबल है। तो मेनली जो वैक्सीन का जो पूरा प्रिंसिपल है वो हम आगे इम्यूनिटी टॉपिक में डिस्कस करेंगे। तो मेनली जिस भी डिजीज़ की वैक्सीन जो है वो प्रेजेंट है तो उसकी वजह से वो पर्टिकुलर जो डिजीज़ है उसका ट्रांसमिशन रेट जो है वो बहुत ही लो हो जाता है। तो अगर वो डिजीज़ ट्रांसमिट ही नहीं होगी तो उस डिजीज़ को जो है वो अच्छे से प्रिवेंट किया जा सकता है। देन कोई भी डिजीज़ अगर बाई चांस हो गई है तो उसे क्योर होने के लिए हमें बहुत सारे एंटीबायोटिक्स और ड्रग्स का यूज़ करना होता है। तो मेनली ये सारे जो एंटीबायोटिक और ड्रग्स जो है वो हम और किसी ऑर्गेनिज्म में से भी डेवलप कर सकते हैं, तो उसके लिए भी हम बायोटेक्नोलॉजी की हेल्प करते लेते हैं। तो ये पूरी बायोटेक्नोलॉजी जो है उसे हम यूज़ करके किस तरह से ये वैक्सीन या फिर एंटीबायोटिक ड्रग्स जो है वो डेवलप करते हैं वो हम हमारे ट्वेल्थ चैप्टर में डिस्कस करेंगे। तो मेनली यहाँ पे सिर्फ हम पढ़ रहे हैं कि बायोटेक्नोलॉजी जो है उसके यूज़ से हम जो वैक्सीन या फिर ये जो कोई भी एंटीबायोटिक्स बना रहे हैं तो उसके इस्तेमाल से जो पर्टिकुलर डिजीज़ है उससे हम क्योर हो सकते हैं और उसे प्रिवेंट भी कर सकते हैं।